हेलो स्टूडेंट्स, मैं सचिन यादव आज आपके लिए integration पे फिर लेक्चर्स फाइव लेके आया हूँ। आज इस लेक्चर में हम Exercise-7.4 के ऊपर बात करेंगे। Exercise-7.4 बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। ये एक्सरसाइज आपको लाइफ भर काम आएगी। जब आप B.Sc में पढ़ोगे तो भी इसी टाइप का integration के क्वेश्चंस लास्ट में आपको सॉल्व करने पड़ेगा और integration बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरी B.Sc में आपको integration परेशान करेगा अगर नहीं अभी नहीं सीखा तो। अभी integration में आज 7.4 में मैं करीब इसको तीन पार्ट में डिवाइड करूँगा। Part-1 में मैं इस टाइप के क्वेश्चन जैसे मैंने फॉर्म लिखी हुई है, one upon under root x square plus a square, इसका इंटीग्रेशन इस टाइप की फॉर्म का integration, इसको हम इस टाइप में हम कन्वर्ट करेंगे गिवन फॉर्म को। और उसके बाद under root one upon x square minus a square, उसके बाद one upon x square plus a square, उसके बाद x square minus a square, इस टाइप के हम सभी फॉर्म पे बात करेंगे स्टूडेंट। तो स्टूडेंट हमें इस लेक्चर में क्या ध्यान रखना है, जो गिवन फॉर्म हमारी कुछ भी रहेगी हमारा एक्स के साथ हमेशा वन बचना चाहिए। हमें याद रखना इधर हमारा वन होना चाहिए। ए कांस्टेंट है, कोई भी टर्मों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें ओनली एक्स के साथ जो टर्म है उसको रिमूव करना है, उसकी जगह हमें वन लेके आना है। हमेशा वन होना चाहिए, एक्स के साथ कुछ नहीं होना चाहिए वन के अलावा। ये इस क्वेश्चन में हमें ध्यान रखना है क्योंकि हमारी गिवन फॉर्म तभी बनेगी। एक्स के साथ कुछ नहीं है, ए स्क्वायर ए जो भी हो कोई दिक्कत नहीं है हमारा, नेगेटिव पॉजिटिव कोई भी टर्म हो, लेकिन एक्स हमारा ओनली सिंगल टर्म होना चाहिए, टू थ्री सेवन कॉन्स्टेंट उसके साथ कुछ नहीं होना चाहिए। तो हम अब क्वेश्चंस की हेल्प से मैं आपको बताऊंगा और इस टाइप के फॉर्म को हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, इनके क्वेश्चन मैंने फॉर्मूले लिखवाए हुए थे आपको पहले ही लेक्चर वन में। अगर आपको उधर फॉर्मूले याद नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं हर क्वेश्चन के साथ उसका फॉर्मूला लिख के आपको अच्छी तरह समझाऊंगा। तो अभी स्टूडेंट्स क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो स्टूडेंट देखें अभी क्वेश्चन वन क्या बोल रहा है, देखो integration one upon under root one plus four x square d x. तो स्टूडेंट्स मैंने बताया था कि एक्स के साथ हमेशा क्या होना चाहिए, वन, तो इधर फोर है, हम इसको रिमूव करेंगे और हमें फोर को रिमूव करना है। तो हमारी इस टाइप की फोर देखो हमें कुछ दिखाई दे रही है, कुछ कुछ दिखाई दे रही है, एक्स हमें हमारा मान लो फोर हट जाए तो हमारा कुछ वन का तो कुछ भी स्क्वायर कर लो सेम रहेगा, और ए ये हो जाएगा a square plus x square बन जाएगा। बस हमें इस इसको फोर को रिमूव करना है। स्टूडेंट इस फोर को रिमूव करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सब्सटीट्यूशन मेथड कुछ टाइप का मैंने पढ़ाया था आपको टी पुट करके। इसमें इस क्वेश्चन में हमें डिफरेंशिएशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। अगर आपने डिफरेंशिएशन नहीं सीखा है तो मैंने डिफरेंशिएशन पे ट्वेल्थ क्लास का स्पेशल लेक्चर्स अपलोड किया हुआ, अप्रोक्सीमेटली इलेवन लेक्चर्स, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उधर भी जाके उनको देख सकते हो। पहले integration सीखने से पहले आपको डिफरेंशिएशन सीखना बहुत जरूरी है। तो अब देखना स्टूडेंट, मैंने आपको लेक्चर थ्री में बताया था टी पुट करने वाला मेथड। तो स्टूडेंट देखो मैं इसको इस फॉर्म में लिख लेता हूँ, one upon under root one का स्क्वायर प्लस इसको टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ स्टूडेंट, क्योंकि लिखेंगे तो वही फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब इधर देखना स्टूडेंट, अब हमें ये रिमूव करना है टू एक्स, ये तो स्क्वायर हो गया, हमें अंदर का रिमूव ये रिमूव करना है, इसका स्क्वायर तो ये हो गया, हमें अंदर वाला टू एक्स रिमूव करना है। तो मैं क्या करूँगा, टू एक्स को स्टूडेंट में टी पुट कर दूंगा, ठीक है, और इसका एक्स की रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर दूंगा, तो d t upon d x कितना आ गया हमारा टू स्टूडेंट। तो इधर डी एक्स है, इधर हम डी एक्स, डी एक्स की वैल्यू निकालेंगे इधर से, तो कितना आ जाएगा d t upon two is equal to d x, ये हमारी वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट। तो देखो अब मैं ये वैल्यू पुट कर देता हूँ, वन अपॉन अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस, इसके मैंने पूरे को क्या माना था स्टूडेंट, टी माना था, देखो टी माना था तो इसकी वैल्यू टी और इसका स्क्वायर दे रखा है, और डी एक्स की वैल्यू क्या है हमारी d t by two. Student देखो अब हमारे डी टी के फॉर्म में आ गए, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम डी टी के रेस्पेक्ट में integration कर देंगे, लेकिन हमारा एक्स टी के साथ क्या है वन है, तो हमारी ये फॉर्म कन्वर्ट हो गई। अब देखो ये वन बाई टू को पूरे को बाहर ले लेता हूँ मैं, integration ये बन गई हमारी वन का स्क्वायर प्लस टी का स्क्वायर डी टी। इसके रिस्पेक्ट में हम डी टी के रिस्पेक्ट में integration करेंगे तो हम इस ये हमें इसका फॉर्मूला इस फॉर्म ये इस प्रकार हो गई a square plus x square, हम इसको आगे पीछे कैसे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हमें कोई भी। तो इसका फॉर्मूला क्या है, लॉग एक्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास स्टूडेंट, टी, क्या वैल्यू है टी, एक्स की हमें क्या ले रखा है t, t plus x square की वैल्यू कितनी है, ये पूरे वाला अंदर क्या है a square plus x square, और हमें भी क्या लिखना है x square plus a square, तो सेम लिखना है हमें, तो मैं इसको वन प्लस टी स्क्वायर लिख दूंगा और ये इसका सी हो जाएगा प्लस integration करने पे। तो स्टूडेंट मैं इस फॉर्म कैसे लिख सकता हूँ, और स्टूडेंट ये वन बाई टू हमारा बाहर था इसके पूरे के। तो स्टूडेंट अब देखो टी की वैल्यू हमने क्या ली थी, टू एक्स ली थी, अब जहां जहां टी है वहां मैं टू एक्स पुट कर देता हूँ। तो देखो ये हो गया two x plus under root one plus two x का स्क्वायर करूंगा तो कितना आ जाएगा student, four x square plus c. ये हमारा क्या होगा स्टूडेंट आंसर। तो इस प्रकार हम कन्वर्ट करना सीखेंगे किसी फॉर्म, फॉर्म को हम इस फॉर्म के टाइप में कन्वर्ट करना। अब क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम टाइम का है, हमें बस क्या इधर से 25 को रिमूव करना है स्टूडेंट, क्या किसको रिमूव करना है 25 को। स्टूडेंट हमें क्या, मैंने क्या बताया था कि जो गिवन फॉर्म है उसको पहले ए, ए स्क्वायर, इधर ए कांस्टेंट है देखो ए माइनस क्या बन रहा है ए स्क्वायर माइनस इधर एक्स वाले टर्म है, इस टाइप में कन्वर्ट कर लेना है। तो इसको कन्वर्ट कैसे करेंगे देखो मैं लिख के बता देता हूँ। वन अपॉन इसको मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूँ नाइन को, और फाइव एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकता हूँ फाइव एक्स का होल स्क्वायर लिखूंगा और डी एक्स ऐसे लिख सकता हूँ। अब हमें टी किसको पुट, हमें क्या करना है, इसको फाइव को रिमूव करना है, फाइव एक्स को, फाइव फाइव को रिमूव करना है, एक्स तो कोई दिक्कत नहीं है हमें, तो हम क्या कर लेंगे five x is equal to t और d t upon d x कितना आ गया हमारा फाइव, तो डी टी अपॉन फाइव किसकी वैल्यू आ गई स्टूडेंट हमारी डी एक्स की वैल्यू आ गई। अब जो वैल्यू मैं इन-, इसमें पुट कर देता हूँ तो इसको मैं लिखूंगा integration one upon under root थ्री का स्क्वायर माइनस इसकी किसकी वैल्यू कितनी थी, टी की वैल्यू, टी का स्क्वायर स्टूडेंट, और डी एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आई थी, डी टी अपॉन फाइव। ये हो गया। अब देखो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, वन अपॉन फाइव कॉमन ले लिया क्योंकि कांस्टेंट है, integration वन अपॉन थ्री का स्क्वायर माइनस टी का स्क्वायर डी टी। किसके रेस्पेक्ट में करें, डी टी, क्योंकि टी है तो इसलिए डी टी के रेस्पेक्ट में integration होगा। तो स्टूडेंट ये फॉर्म बन गई a square minus x square one upon under root a square minus x square. इसका integration क्या होता है स्टूडेंट, देखो वन बाई फाइव तो बाहर है, मैंने वन बाई फाइव ले लिया, sine inverse, sine inverse x की वैल्यू कितनी है स्टूडेंट, टी, मैंने टी ले लिया, अपॉन ए, ए की वैल्यू कितनी है स्टूडेंट, थ्री, मैंने थ्री ले लिया, प्लस सी लिख दिया स्टूडेंट। अब मैं इसको देखो, अब टी की वैल्यू पुट कर देते हैं इसमें खाली, one upon five sine inverse t की वैल्यू हमने क्या लेट किया था student, five by x, five by x plus upon three plus c. ये क्या होगा स्टूडेंट हमारा आंसर। बस कुछ नहीं स्टूडेंट, खाली हमें रिमूव करना है इसके साथ तो दे रखा है उसको, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं स्टूडेंट। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दे रखा है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है under integration three x square upon x की power six plus one d x. देखो स्टूडेंट मैं कुछ नहीं करूंगा, पहले उसको नीचे same a square plus x square x square plus a square उसी फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता हूँ। देखो मैं इसको लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ ऐसे थ्री एक्स स्क्वायर लिख दिया स्टूडेंट, और एक्स इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स की क्यूब का होल स्क्वायर प्लस वन लिख सकता हूँ डी एक्स। ये मैं लिख सकता हूँ स्टूडेंट इसको, क्योंकि इसका करेंगे तो सिक्स आ जाएगी। अब हमें किसको इधर से देखो ये पावर थ्री है, हमें कितना उधर क्या चाहिए, ओनली एक्स चाहिए, तो मैं इसको क्या क्या पुट कर दूंगा, टी पुट कर दिया। देखो कर दिया ना मैंने टी पुट, क्योंकि हमें तो खाली एक्स चाहिए, इधर स्क्वायर तो हमने अलग से ले रखा है, हमें एक्स चाहिए, तो इसको टी पुट कर दिया। देखो मैंने, तो d t upon d x निकालेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो पावर आगे आ जाएगी, क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, तो इधर से डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी d t upon three x square is equal to d x. ये उस साइड चला गया, क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाल लिया इधर से, ये आ गई वैल्यू हमारी डी एक्स की। क्वेश्चन पुट कर देते हैं, देखो थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन इसकी वैल्यू टी मानी थी तो किसका हो गया टी का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो करोगे तो वन ही आएगा स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। डी एक्स की वैल्यू कितनी आई, d t upon three x square, three x square से थ्री एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो हमारा क्या बच गया one upon t square plus one का होल स्क्वायर डी टी, ये बन गया। तो ये किसकी फॉर्म बन गई, one upon x square plus a square. देखो अब तक अंडर रूट की फॉर्म बनी थी, अब किसकी बन गई, x square plus a square. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है स्टूडेंट, देखो लिखा है वन बाई ए, ए की वैल्यू कितनी है हमारे पास वन, वन लिख दिया tan inverse x by a, x की वैल्यू कितनी है student t by a, a की वैल्यू कितनी है वन प्लस सी। तो इसको मैं देखो लिख सकता हूँ टेन, वन के आगे तो लिखिए मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, tan inverse t plus c. देखो अभी क्या हो गया, टेन इनवर्स टी की वैल्यू कितनी मानी थी हमने एक्स क्यूब, तो लिख दिया एक्स क्यूब प्लस सी। ये हो गया स्टूडेंट हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं स्टूडेंट।
हम इसको भी एज इट इज उसी फॉर्म में लिख लेंगे। पहले क्वेश्चन दे रखा है three x upon one plus two x की पावर फोर डी एक्स, इसका integration करना है। तो देखो integration थ्री एक्स, इसका वन का स्क्वायर करेंगे प्लस, देखो अब ये देखो हमें टू भी रिमूव करना है और इधर पावर भी कम करनी है, तो मैं इसको under root two x square का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। देखो आप करके अंडर रूट अंडर रूट का दो बार करोगे तो टू आ जाएगा सेम, और एक्स स्क्वायर का स्क्वायर का एक्स करोगे तो हमारे एक्स की पावर फोर, क्योंकि हमें टू भी रिमूव करना है और दो पावर भी रिमूव करनी है, क्योंकि चार है हमें दो ही चाहिए, तो दोनों चीज़ रिमूव करनी है। तो अब किसको टी पुट कर ले, इसको कर ले, देखो under root two x square t put कर लिया d t upon d x, तो अंडर रूट टू तो ऐसे रहेगा, ये हो गया, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे टू एक्स, तो d t upon d x, d x की वैल्यू कितनी आ जाएगी इधर से टू रूट टू एक्स, ये इस साइड आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो डी एक्स की वैल्यू इधर से निकल गई, ये हमारी आई डी एक्स की वैल्यू। अब क्वेश्चन में पुट कर देते हैं जी t, three x upon one का होल स्क्वायर प्लस इसकी वैल्यू क्या बनी टी, ये हो गया टी का होल स्क्वायर, डी एक्स की वैल्यू कितनी आई स्टूडेंट अभी निकाली थी अभी, d t upon two root two x, x से एक्स कैंसिल हो गया क्योंकि हमें एक्स भी रिमूव करना था ऊपर, तो हमें ओनली वन चाहिए। तो देखो अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ये कांस्टेंट है ये कांस्टेंट है, इसको बाहर लिख सकता हूँ three upon root two root two integration one upon one का स्क्वायर प्लस टी का होल स्क्वायर डी टी। अभी फॉर्म की बढ़ गई a square plus x square की, a square plus x square t के साथ भी बनी है, तो हम इसका integration क्या लिख करते हैं तो क्या बनते हैं स्टूडेंट, पहले कांस्टेंट टर्म को एज इट इज लिख लिया, वन बाई ए, ए की वैल्यू कितनी है वन, तो वन बाई वन वन ही हो जाएगा student, tan inverse x by a, x की वैल्यू कितनी है टी, टी लिख दिया, अपॉन ए, ए की वैल्यू कितनी है वन प्लस सी, सी कर दिया। अब देखो मैं इसको लिख सकता हूँ three upon two root two, one का करोगे तो एज इट इज रहेगा, वन का कोई दिक्कत ही नहीं है। टेन इनवर्स टी की वैल्यू कितनी मानी student root two x square, तो इधर लिख सकता हूँ root two x square plus c, ये हो गया स्टूडेंट हमारा आंसर। तो कुछ नहीं, क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, हमें खाली रिमूव करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं स्टूडेंट। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, आप इसको दो तीन तरीके से कर सकते हो। integration जब आप पूरा सीखोगे तो आपको खुद भी लगने लगेगा इस क्वेश्चन को हम काफ़ी तरीके से कर सकते हैं, लेकिन अभी जिस मेथड से मैं करवा रहा हूँ मैं उसी के ऊपर बात करूंगा और इस क्वेश्चन को उसी, उसी तरीके से अब मैं सोल्व करवाने की कोशिश करूंगा। देखो हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखो integration इसको अपॉन इसके कर दे, इसके अपॉन अलग, देखो ऐसे लिख सकता हूँ x upon under root x square minus one, ऐसे लिख सकता हूँ, और एक लिख सकता हूँ माइनस का साइन है माइनस, ये हो गया डी एक्स इसके रेस्पेक्ट में, और integration अलग अलग integration कर रहा हूँ स्टूडेंट, वन अपॉन X square minus one d x ऐसे लिख सकता हूँ अलग अलग टर्म, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों को लिख सकता हूँ मैं ऐसे, बट अलग अलग लिख रहे हो तो स्टूडेंट डी एक्स जरूर होना चाहिए। डी एक्स अगर नहीं लिखोगे तो क्वेश्चन इधर ही गलत हो जाएगा आपका। तो देखो अब इधर देखो, ये एक अलग पार्ट हो गया और ये अलग हो गया। तो इसमें क्या करूँ स्टूडेंट मैं, एक्स स्क्वायर को क्या, इधर देखो इसको मैं एक्स स्क्वायर माइनस वन को क्या पुट कर दूँ, टी। तो इधर से d t upon d x निकालेंगे देखो, तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा, टू एक्स, और इसका वन का जीरो, तो d t upon two x हो जाएगा। इधर ये किसकी वैल्यू आएगी, डी एक्स की, इधर से इसकी निकाल ली। तो अब मैं खाली इसका बता रहा हूँ स्टूडेंट, अभी आपको उस पर नहीं जा रहा बिल्कुल भी, मैं ओनली इस इसका बता रहा हूँ। देखो अभी इधर क्या है, एक्स, इसकी वैल्यू मैंने क्या मानी थी, रूट, इधर टी मानी थी, तो मैंने रूट टी लिख दिया। डी एक्स की वैल्यू क्या थी, d x d t upon two x student, x से एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है, इतना कर लिया। अब देखो माइनस, इसका करके बताता हूँ इधर मैं, ये तो आ गया इसका integration, अभी किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, under root one upon root t t d t. अब देखो इसको, ये किसकी फॉर्म में बन रहा है, one upon x square, one, one का स्क्वायर भी कर सकते हैं, तो हमारी फॉर्म बन जाएगी under root x square minus a square. इसके फॉर्म बन जाएगी तो डायरेक्ट फॉर्मूला बन रहा है हमें, एक्स के साथ भी वन है हमारा, तो मैं देखो पुट कर देता हूँ, एल एन एक्स की वैल्यू कितनी, एक्स है हमारी, plus x square minus a square, x square minus a square ये पूरी फॉर्म है, तो x square minus one plus c, इसका हो गया पूरी टर्म का। इसका मैंने हमारा बचा हुआ था तो मैं इसको लिख सकता हूँ under root integration one upon root t d t minus log x plus x square minus one plus c, ये हो गया स्टूडेंट। इधर इधर वन बाई ये टू था तो मैं इसको वन बाई टू को कॉमन ले लिया, ये हो गया। अब देखो इसका integration कैसे करेंगे स्टूडेंट, इसका integration देखो वन बाई टू, ये ऊपर जाएगी तो student minus one by two हो जाएगी, इसमें एक पावर ऐड कर देते हैं हम integration में और सेम टर्म को नीचे लिख लेते हैं। तो मैंने लिख लिया minus l n x plus x square minus one plus c, ये हो गया स्टूडेंट। इसको सोल्व करेंगे तो वन बाई टू, ये कितना हो जाएगा, वन बाई टू बच जाएगा, टी वन बाई टू, और नीचे भी क्या बच जाएगा वन बाई टू, तो ये वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा और इधर ये सेम टर्म आ जाएगी। उसके बाद देखो इधर सोल्व कर रहा हूँ स्टूडेंट, ये हो गया हमारा टी अंडर रूट टी लिख सकता हूँ इसको मैं, और इधर हमारा था log x plus x square minus one plus c, ये था हमारा। तो इसमें क्या करेंगे, अब टी की वैल्यू मैंने क्या लेट की थी student, x square minus x square minus one, तो मैं इधर पुट कर देता हूँ टी की value x square minus one, और ये log x plus x square minus one plus c, ये हो गया स्टूडेंट हमारा आंसर। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन पे मैंने बात की, देखो अब ये क्वेश्चन अलग था स्टूडेंट। अब मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन, तो बहुत इस बिल्कुल सेम है, मैंने बहुत क्वेश्चन करा दिया इस टाइप का, मैं हिंट दूंगा आपको इस क्वेश्चन का, बाकी आंसर आपको निकालना होगा इसका। देखो स्टूडेंट मैंने सेम बताया था इसको, ये हो गया सीकेंट स्क्वायर एक्स अपॉन, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, टेन एक्स का होल स्क्वायर प्लस टू का whole square d x. Same term आ जाएगी स्टूडेंट, देखो टेन एक्स, लेकिन स्टूडेंट हमें तो क्या चाहिए एक्स, इधर टेन नहीं चाहिए हमें, टेन तो हटाना है हमें, हमें ओनली चाहिए एक्स। तो स्टूडेंट मैं सेम करूंगा, देखो मैं इसको इधर लिख दूँ, टी को क्या पुट कर दे, टेन एक्स कर दे, तो d t upon d x क्या हो गया स्टूडेंट, टेन का करेंगे तो डिफरेंशिएशन सीकेंट स्क्वायर एक्स होता है, तो डी टी अपॉन ये क्या हो गया secant square x, d x की वैल्यू आ गई। तो देखो सीकेंट स्क्वायर एक्स, ये क्या इसकी वैल्यू क्या है टी, टी का होल स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर, डी एक्स की वैल्यू कितनी है student, d t upon secant square x, d t upon secant square x, secant square x से सीकेंट स्क्वायर एक्स कैंसिल हो गया, देखो one upon t square plus two का होल स्क्वायर डी टी। तो देखो एक्स स्क्वायर प्लस ए का ए स्क्वायर, तो हमारा कौन सा फॉर्मूला बच जाए बन गया स्टूडेंट, देखो मैं इधर बता देता हूँ आपको, ये स्टूडेंट देखो अंडर रूट था, इसके अंडर रूट लगेगा इधर, इसका भी अंडर रूट लगेगा और इसका भी अंडर रूट लगेगा, ठीक है। तो हमारी कौन सी फॉर्म बन गई स्टूडेंट, हमारी फॉर्म बन गई one upon x square plus a square, इसका integration, इसका फॉर्मूला क्या होता है student, L N x plus x square plus a square plus c, ये फॉर्मूला होता है। तो देखो सेम मैं पुट कर देता हूँ, एल एन एक्स की वैल्यू कितनी है t plus x square plus a square, मतलब x square plus a square के अंदर वाली पूरी वैल्यू यही है, इस यही फॉर्म है, तो t square plus four, two का स्क्वायर करेंगे फोर प्लस सी। देखो इसको लिख सकता हूँ एल एन टी की वैल्यू स्टूडेंट हमने क्या लेट किया था, टी लेट क्या किया था टेन एक्स, तो मैं लिख देता हूँ tan x plus under root tan square, ये उधर टेन स्क्वायर हो जाएगा student, tan square x plus four plus c, ये होगा स्टूडेंट हमारा आंसर। तो इस प्रकार स्टूडेंट आज हमने इस टाइप की फॉर्म के ऊपर बात किया, one upon under root x square plus a square, one upon इस सभी क्वेश्चंस को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखा और फिर उनका integration करना सीखा। पर स्टूडेंट इस लेक्चर में आपको यही याद रखना कि एक्स का, एक्स के साथ जो कोफिशिएंट है वो हमेशा वन होना चाहिए, इस वन के अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। ये हमारा कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो स्टूडेंट वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना। मेरे youtube channel का नाम है SACHIN MATH CLASSES, please like my video, subscribe my channel and press the bell icon notification for new video. Thank you student.